हवाई जहास की वज़ा से उड़ गई कार दोस्तो अविएशन मुवमेंट से भरी एक और वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको प्लेन की वज़ा से उड़ती हुई एक कार से लेकर हेलिकॉप्टर से खुलती हुई बॉटल कैप के ऐसे ऐसे द्रिश्च दिखाएंगे जनने देखकर आपके मुव से भी वाव निकला आएगा कार प्लोन ओवे वाय प्लेन प्लेन के नस्दी खड़ी इस कार का तो कबार ही हो गया क्योंकि जैसे ही इस प्लेन का एंजिन स्टार्ट हुआ तब ये कार ऐसे उड़ गई जैसे ही ये कोई कागस का टुकड़ा हो अलागी अचानक हुआ कोई आक्सिडेंट नहीं था बलकि इससे तो एक टीवी शो के तहत प्लेन के एंजिन की पावर दिखाने के लिए इंजाम दिया गया था एरपोर्ट टग कैचस फायर ये फुटिच इंडिया के ही एक एरपोर्ट की है जिसमें प्लेन के काफी पास खड़ा के एरपोर्ट टग अचानक से एक चिंगारी के वज़ा से आँख की चपेट में आ जाता है खेर अच्छी बात ये है कि इस घटना में ना तक कोई इंसान इंजर्ड होता है और ना ही पास खड़े इस प्लेन को किसी तरह का नुकसान पहुँचता है प्लेन नोस गेर कोलाप्सेस ये प्लेन एरपोर्ट पर अपनी अगली उडान की तयारी कर ही रहा था कि अचानक ही इसका नोस गेर टूट जाता है और एक गेट पर जा गिरता है जिससे देख पास खड़े उस व्यक्ति के होश उड़ जाते है वो तो अच्छा हुआ कि ये सामने एक बड़ा सा बैलून आ गया दोस्तों अच्छी बात ये हुई कि प्लेन उस बैलून जे नहीं टकराया और उसके काफी करीब से गुजर गया वरना इससे कोई भी बड़ा हाथ सा हो सकता था ये पागल आदमी अपने हाथों में एक बड़ी इसी कपड़े की थैली लिये प्लेन के पीछे खड़े होकर उड़ने की कोशिश कर रहा है लेकिन इससे पहले कि ये हवा में थोड़ा सा भी उड़ पाता प्लेन के एंजिन की पावर के सामने ये टिक नहीं पाया और जमीन में गिर गया बर्ड स्ट्राइक ये बोईंग 737 प्लेन जब रन्वे से टेक आफ कर ही रहा था कि तभी अचानक उसकी टककर एक पक्षी से हो गई अलगी इससे प्लेन के एंजिन्स को कोई नुकसान नहीं हुआ और ये आराम से आसमान की उचाईयों पर चला गया लैंडिंग साइडवेस इस प्लेन में विन्टो सीट पर बैठे पैसेंजर्स को रन्वे का व्यू पाइलेट से भी काफी बहतर मिला होगा क्योंकि इस plane की landing सीधी नहीं हुई बेलकि इसके pilots ने crosswinds की वज़ा से इस तर runway पर sideways land कराया Plane flying close to each other इन दोनों planes को उड़ा रहे pilots वाक़े में बहुत ही ज्याद experience होंगे क्योंकि तभी तो ये इतने बड़े planes को बिना किसी दिक्कत और खत्रे के एक दूसरे के बहुत ही ज्यादा खरीब उड़ा रहे है जेट passing by very low इस जेट के pilot की तारीफ करने ही होगी क्योंकि इसने जिस हिसाब से अपने तेज रफतार जेट को जमीन के इतने ज्यादा खरीब से उड़ाया है वो सच में एक बहुत मुश्किल काम है जिसे हर पाइलिट अंजाम नहीं दे पाता वैसे तो हेलिकॉप्टर उड़ाना कोई आसान काम नहीं होता पर ये स्किल्द हेलिकॉप्टर पाइलिट इतना ज्याद एक्सपिरियंस है कि इसने बड़ी ही तेजी के साथ उड़ान भरते हुए अपने हलिकॉप्टर से भारी भर कम सामान की डिलिवरी करती टेल स्ट्राइक वाइल टेकिंग ओफ बॉइंग 767 नाम का एक कारको जेट जब जापान की राजधानी टोकियो के एक एरपोर्ट से उड़ान भर रहा था तब उड़ान भरने के कुछी सेकंड्स पहले इस प्लेन की टेल यानि की पिछला हिस्सा जमीन से ठकरा गया अलगी इससे प्लेन को नुकसान नहीं हुआ ये तो अभी तक अन्नोन है कि इसके बावजूद भी ये प्लेन उड़ान भरते हुए केनडा में सेफली लैंड हो गया था ये आदमी वाके में बहुत दमदार है क्योंकि तब ये तो इसने इतनी तेज लो फ्लाइंग जेट के नीचे खड़ होने की हिम्मत दिखाई है एक बात सच है कि अगर जेट का पाइलट थोड़ी सी भी गलती कर देता तब इस आदमी की मौत पक्की थी कुछ लोगों ने इस कार पर प्लेन की तरह ही विंक्स लगा दिये हैं क्योंकि नहीं लगता है कि शायद ये कार भी विंक्स की वज़ा से प्लेन की तरह उड़ जाएगी वैसे ऐसा होता नहीं है बलकि इसका उलट हो जाता है क्योंकि ये कार सामने खड़ी दूसरी कारों से जा भिड़ती है इन लोगों को नहीं मालूम था कि एक जेट इनके बलकुल उपर से गुजरने वाला है लेकिन तभी जब जेट गुजरा तभी ये सबी एक दम शॉक्ट रह गए क्योंकि जेट की स्पीड से उड़ी धूल ने इन्हें गंदा कर दिया ये नजारा सच में बहुत अध्भुत है क्योंकि इसमें आसमान में साथ साथ उड़ रहे जेट अचानक से एक साथ फ्लेर छोड़ देते हैं इसके बाद ऐसा लगता है जैसे आसमान से आग बरस रही हो ओपनिंग बॉटल कैप बाई हेलिकॉप्टर इस हेलिकॉप्टर पाइलेट के कंट्रोलिंग की सच में दाथ देनी होगी क्योंकि इसने जो किया है वो करना भेद मुश्किल है देखिए कैसे इसने अपने हेलिकॉप्टर में बॉटल ओपनर हसा कर हेलिकॉप्टर को उड़ाते उड़ाते ही नीचे जमीन पर रखी बॉटल का कैप खोल दिया जो सच में काविले तरीफ है लाँचिंग आर्सी स्पेस शटल ये आदमी एक टॉइ आर्सी स्पेस शटल लाँच कर रहा है लेकिन जैसे ही इस स्पेस शटल को लाँच करता है तब किसी तकनीकी कारणों के चलते ये स्पेस शटल ठीक से लाँच नहीं हो पात और बहुती फणी तरीगे से थोड़ा से उपर जाने के बाद जमीन पर गिर पड़ती है जेट शूटिंग फ्लेर्स वाइ फ्लाइंग वेरी स्लो जेट्स वैसे तो तेज उड़ते हैं पर अभी आप जिस जेट को देख रहे हैं वो नासर बहुती ज्यादा स्लो तरीगे से उड़ रहा है बिल्कि स्लो फ्लाइ करते हुए ही हवा में फ्लेर्स भी छोड़ रहा है जो देखने में बहुत आसम है एर टु एर री फ्यूलिंग उड़ान के दौरान ही इस हवाई जहाज में फ्यूल भरा जा रहा है और ये काम कोई और नहीं इसके आज हुबाजी मोजूद दो फाइटर जेट्स अन्जाम दे रहे हैं कूल क्लाउट फॉर्मेशन ये कोई आइस क्रीम फॉर्मेशन नहीं है बल्कि ये आसमान में उड़ते बादल है जोने बहुती उचाई पर उड़ रहे एक फाइटर जेट से रिकॉर्ड किया गया है तो दोस्तों ये थी हमारी एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो अगर आप कोई वीडियो बसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हाँ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा धन्यवाद